Hello students, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूं Auditng से एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक, और आज के हमारे टॉपिक का नाम है Annual और Final Audit. Final Audit क्या होता है, Annual Audit क्या होता है, उसके बारे में मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले बात करें तो ये एक ऐसा ऑडिट होता है जिसको पूरे साल के दौरान, यानी कि पूरा साल जब खत्म हो जाता है तो at the ending of the year जिस ऑडिट को प्रिपेयर किया जाता है उस ऑडिट को हम लोग Annual और Final Audit कहते हैं। और यहाँ पे फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करने के बाद ही, यानी कि जब हमारे बिजनेस के फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर हो जाते हैं उसके बाद ही ये वाला ऑडिट किया जाता है। और इस ऑडिट के अलग अलग नाम है, जैसे कि आपको पता है Annual Audit कहते हैं इसको, Final Audit भी कहते हैं, साथ साथ में पीरियोडिकल ऑडिट और बैलेंस शीट ऑडिट भी कहा जाता है। क्यों इसको बैलेंस शीट ऑडिट कहते हैं? क्योंकि बैलेंस शीट ना आखिरी एंड ऑफ the year बनाई जाती है, इसलिए इसको बैलेंस शीट ऑडिट भी कहते हैं। The auditor attends only once at the end of the year and complete his work at a stretch in a continuous session. बहुत easy है कि भाई यहाँ पे जो ऑडिटर होता है वो साल के अंत में, यानी कि साल खत्म हो जाता है तब वो आता है बिजनेस में, आके वो पूरा उसका वर्क देखता है, जितने भी अकाउंट्स प्रिपेयर किए होते हैं वो सारे अकाउंट्स को चेक करता है, एक ही सीट में एक ही सेशन में पूरा काम खत्म कर देता है, और इसी को हम लोग Annual Audit कहते हैं। और इसको पीरियोडिकल ऑडिट भी कहा जाता है और इसको कंप्लीट ऑडिट भी कहा जाता है। क्लियर हो गया? ऑडिट तो आपको पता ही है, ऑडिट मतलब होता है बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक करना। तो आगे बात करें तो ऊपर के एक्सप्लेनेशन के हिसाब से यहाँ पे हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। सबसे पहला point, such type of audit is conducted only once in a year, यानी कि ये वाला जो ऑडिट होता है ना वो साल में एक ही बार किया जाता है। दूसरा point, auditor and its staff visit the business unit at the end of the year and examine accounts, vouchers, statement and documents। यानी कि जो ऑडिटर है उसका स्टाफ है वो बिजनेस में जाएंगे, बिजनेस में जाके उसके पूरे अकाउंट्स को ऑडिट करेंगे, एग्जामिन करेंगे, वाउचर्स को चेक करेंगे, स्टेटमेंट्स और डॉक्यूमेंट्स को चेक करेंगे। तीसरा है, such audit is completed on continuous sitting। हाँ, ये चीज ध्यान रखना कि ये वाला जो ऑडिट होता है ना वो एक ही सीटिंग में खत्म किया जाता है, यानी कि एक बार अगर ऑडिटर बैठ गया, उसकी टीम बैठ गई, तो एक ही सीट में ये लोग क्या करते हैं, खत्म कर देते हैं, और वो भी साल के अंत में, साल खत्म होता है उस टाइम पे इसको चेक किया जाता है, उसी को हम लोग Final Audit और Annual Audit कहते हैं। आपको मैं बता दूं कि हमारा जो Bcom sem 4 का कोर्स है जिसमें हम लोग आपको टोटल 4 सब्जेक्ट प्रिपेयर करवाएंगे, कॉस्ट अकाउंट, स्टैटिस्टिक, टैक्सेशन और Auditng, और इन सबकी प्राइस ना बहुत कम है, 2399, बहुत रीजनेबल रेट है। अगर आप लोग हमारी इस बैच में जुड़ना चाहते हो तो हमारी ऐप डाउनलोड करिए Playstore से और ऐप स्टोर से भी, या तो फिर आप हमारा कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट करके भी आप हमारे कोर्स को परचेस कर सकते हैं, और उम्मीद करता हूं कि आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करेंगे। आगे बात करें नेक्स्ट, तो क्या एडवांटेजेस है Annual Audit के? तो सबसे पहला advantage, it does not cause inconvenience and dislocation in the work of business as the auditor does not carry on his work continuously throughout the year. इसका मतलब ये है कि इसमें क्या है कि जो बिजनेस होता है ना उसको कोई भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि क्या हो रहा है कि साल खत्म होने के बाद ऑडिटर और उसकी टीम आके पूरे अकाउंट को चेक कर रही है। अब मान लो साल के बीच में बार बार आएगी तो बिजनेस में बहुत डिस्टर्बेंस होगा। तो ये ऑडिट में फायदा यही है कि पूरा साल खत्म हो जाता है और उस टाइम पे ऑडिटर आता है और हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट को चेक कर देता है। क्लियर हो गया। दूसरा, there is a less danger of manipulation of figures. अब देखो यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो बहुत सी बार क्या होता है पता है, अकाउंट्स प्रिपेयर कर दिए होते हैं, उसमें बीच में क्या होता है कि फिगर्स को बदल दिया जाता है, बट इसमें नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे साल खत्म होने के बाद ही इस पूरे अकाउंट्स को चेक किया जाता है। As the audit work begins only after all the accounts have been completely written, यानी कि सारे अकाउंट्स कंप्लीटली लिख लिए हैं, प्रॉपरली मेंटेन कर लिया, उसके बाद जाके ही ये ऑडिटर आएगा और अकाउंट्स को प्रिपेयर करेगा। तीसरा, as the work of checking is completed in continuous session the link in the work is properly maintained, यानी कि एक ही बार में एक ही सीट, मैंने कहा कि एक ही बार बैठेंगे पूरे अकाउंट को चेक कर देंगे, तो प्रॉपर जो है काम मेंटेन रहेगा, अच्छा काम लगेगा, ये एक फायदा है। चौथा, such an audit is less expensive, क्योंकि देखो ऑडिटर एक बार ही आ रहा है तो सीधी सी बात है उसका चार्ज क्या होगा, कम होगा। हाँ, अगर कंटिन्यूस ऑडिट होता है यानी कि साल के बीच बीच में भी हम लोग ऑडिट करवाते तो भाई हमारा खर्चा बढ़ जाता, बट इसमें खर्चा कम हो रहा है क्योंकि यहाँ पे ऑडिटर एक ही बार आ रहा है, वो भी साल खत्म होने पर। एक और बात बताए तो ये ना छोटे बिजनेस के लिए बहुत यूजफुल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे खर्चा क्या होता है, बहुत कम होता है। अब आगे आखिरी वाला पॉइंट पढ़ते हैं, इन the annual audit, यानी कि ये वाले ऑडिट में एक और फायदा ये क्या है कि जो ऑडिटर और जो स्टाफ होता है ना वो बिजनेस में एक ही बार विजिट करते हैं, जिससे जो बिजनेस का रेगुलर काम है वो डिस्टर्ब होता नहीं है। तो ये टोटल इसके टोटल 5 एडवांटेजेस थे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं उसके डिसएडवांटेजेस की तरफ। तो पहला डिसएडवांटेज ये है, detail checking of account is not possible. सीधी सी बात है कि भाई आप साल के दौरान नहीं आ रहे हो, साल के आखिर में आ रहे हो, जब ऑलरेडी सारे अकाउंट्स प्रिपेयर कर दिए हैं, तो क्या डिटेल चेकिंग पॉसिबल हो पाएगी? Not, it is not possible, possible ही नहीं हो पाएगी क्योंकि उसके पास, ऑडिटर के पास इनफ टाइम ही नहीं होगा कि वो हर एक चीज को माइन्यूटली चेक करे। That's why हम ऐसा कहेंगे ये इसका डिसएडवांटेज है कि भाई Annual Audit में वो माइन्यूटली चेक नहीं करता, ऊपर ऊपर से चेक किया जाता है। दूसरा, it is difficult to locate the cleverly committed frauds and errors. Yes, कोई अच्छा फ्रॉड किया है, बहुत सोच समझ के किसी ने फ्रॉड किया है ना, तो Annual Audit में वो पकड़ा नहीं जा सकता क्योंकि यहाँ पे डिटेल चेकिंग नहीं हो रही, यहाँ पे डिटेल इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही है, फटाफट हुई है क्योंकि ये साल के आखिर में किया जा रहा है, और that's why prompt rectification of error is not possible. और अगर मान लो पता भी चल जाती है तो वो तो सुधार लेंगे, बट अगर पता चले तो ना, यहाँ पे पता ही नहीं चल पाता क्योंकि अगर देखो कोई ऐसा एम्प्लॉय है जो बहुत क्लेवर है, जिसने बहुत अच्छे से फ्रॉड किया है और बुक्स ऑफ अकाउंट में इस तरह से प्रिपेयर किया है कि पता ही ना चले, तो ऐसे टाइम पे इस वाले ऑडिट में हम पकड़ नहीं सकते ऐसे फ्रॉड्स को, ऐसे एरर्स को। Clear? Next, It takes a long time after the end of financial year to complete the work. हाँ देखो, अब हम लोग साल के आखिर में काम कर रहे हैं तो थोड़ा लंबा समय लगेगा, या मतलब बहुत सी बार क्या होता है कि बहुत सारी फाइल होती है तो एक एक हफ्ता लग जाता है सारी फाइल्स को चेक करना, सारे अकाउंट्स को चेक करना। And hence presentation of final accounts before share holder is delay. और बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, तो उसको तो 15 दिन भी लग जाते हैं। अब मान लो कि उसको जब फाइनल अकाउंट्स को चेक किया जा रहा है तो और डिले हो रहा है और डिले हो रहा है, तो उसमें नुकसान पता है शेयर होल्डर का होता है। शेयर होल्डर ना साल के आखिर में वेट कर रहे होते हैं कि कब उनको डिविडेंड मिलेगा। तो जब तक पूरा अकाउंट ऑडिट नहीं हो जाता तब तक शेयर होल्डर्स को भी क्या डिविडेंड मिलता नहीं है। तो this delay the declaration of dividend also, और इसकी वजह से जो डिविडेंड है वो क्या होता है, डिले होता चला जाता है। क्लियर हो गया। फोर्थ पॉइंट की बात करें तो benefit of having moral check over client staff is lost here. हाँ देखो, मॉरल चेक मतलब अगर कंटिन्यूअस ऑडिट होता है ना, कंटिन्यूअस ऑडिट मतलब साल के बीच बीच में हम लोग चेक करवाते हैं हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट, तो पता चल जाता कि कौन सा एम्प्लॉय सही से काम कर रहा है, कौन सा एम्प्लॉय चीटिंग कर रहा है। बट यहाँ पे पता नहीं चलेगा, क्योंकि अगर मान लो कोई एम्प्लॉय ने क्लेवर मिस्टेक किया है या जानबूझ के उसने कोई फ्रॉड किया है ना, तो वो पता नहीं चलेगा। तो मॉरल चेक यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। और जो ऑडिटर है ना, क्योंकि यहाँ पे एक ही बार आ रहा है तो वो क्या करेगा, जल्दी जल्दी चेक कर लेगा, गलती अगर होगी भी बहुत अच्छे से की होगी तो वो नहीं पता चल पाएगी। इसलिए कोई भी एम्प्लॉय का जो मॉरल चेक है वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। आखिरी पॉइंट बात करें, fifth point, this type of audit is not suited to the requirement of big business concern. Annual audit ना बड़े बिजनेस के लिए नहीं है, as there is not sufficient time to check all types of transaction. सीधी सी बात है कि बड़े बिजनेसेस के अंदर क्या होता है, बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं और इतने सारे ट्रांजैक्शंस को चेक करना एक टाइम पे पॉसिबल नहीं है, तो बड़े बिजनेस के लिए Annual Audit नहीं है, ठीक है। जो बड़े बड़े बिजनेस होते हैं ना वो कंटिन्यूअस ऑडिट करवाते हैं, साल के दौरान बीच बीच में भी वो लोग ऑडिट करवाते हैं, आखिर में नहीं करवाते क्योंकि आखिर में इतना सारा इकट्ठा हो जाएगा और मान लो उस टाइम पे कोई गलती पता चली तो क्या होगा, ऑलरेडी हो चुकी है वो, तो फिर उसको सुधार नहीं सकते। तो इसलिए ये इसके टोटल 5 डिसएडवांटेजेस थे और यहाँ पे मैंने आपको इसके टोटल 5 एडवांटेजेस बताए। तो उम्मीद करता हूं ये पूरा वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और ये पूरा वीडियो बहुत अच्छे से हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you so much.